Everyone, welcome back to the another video of rapid revision series. आज हम बात करने वाले photosynthesis के बारे में। Photosynthesis होता क्या है? जितने भी ग्रीन प्लांट होते हैं वो सनलाइट की मदद से फूड का फॉर्मेशन करते हैं, इसी को नाम दिया था photosynthesis. जो photosynthesis होता है दो स्टेप में कंप्लीट होता है। फर्स्ट स्टेप में conversion of light energy into the chemical energy होता है। सेकंड स्टेप में जो केमिकल एनर्जी बना है उसकी मदद से जो ग्रीन प्लांट होते हैं वो CO2 को स्टोर करते हैं in the form of organic compound, या फिर इसी को नाम दिया जाता है डार्क रिएक्शन। फर्स्ट स्टेप को नाम दिया जाता है light reaction, सेकंड स्टेप को नाम दिया जाता है डार्क रिएक्शन। जो photosynthesis होता है एक फिजियोकेमिकल प्रोसेस होता है। फिजियोकेमिकल क्यों? फर्स्ट स्टेप में physical energy light energy convert होती है केमिकल एनर्जी के अंदर। सेकंड स्टेप में जो केमिकल एनर्जी बनी एटीपी बना है, इसकी मदद से CO2 को कन्वर्ट किया जाता है in the form of organic compound. तो सेकंड स्टेप हो गया केमिकल रिएक्शन, फर्स्ट स्टेप हो गया फिजिकल रिएक्शन, इसीलिए इस प्रोसेस को नाम दिया जाता है फिजियोकेमिकल प्रोसेस। अगर हम बात करें कि photosynthesis होता कहां पे है, photosynthesis आपको पता है जितने भी ग्रीन प्लांट होते हैं ग्रीन प्लांट के लीव्स के अंदर होता है। लीव्स के अंदर एक सेल पाया जाता है जिसको नाम दिया जाता है मेसोफिल सेल। इस मेसोफिल सेल के अंदर एक पिगमेंट पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट एक सेल ऑर्गेनेल पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट। इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर बहुत सारे पिगमेंट होते हैं जिसको नाम दिया जाता है क्लोरोफिल पिगमेंट, जेंथोफिल। एक क्या करते हैं, डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं और इस लाइट को एब्जॉर्ब करने के बाद जो मेसोफिल सेल होता है उसके अंदर बहुत सारे रिएक्शन चलते हैं, जिसकी मदद से क्या होता है कि ये जो लाइट एनर्जी है वो केमिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। इस प्रोसेस को नाम दिया जाता है light reaction. आज हम इस वीडियो में इसी को डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे लाइट एनर्जी कन्वर्ट होती है केमिकल एनर्जी के अंदर या फिर light reaction के बारे में। सबसे पहले अगर हम बात करें light reaction को और किस नाम से जाना जाता है, इसको हिल रिएक्शन भी नाम जा, से जाना जाता है एंड फोटोकेमिकल फेज भी जाना जाता है। फोटोकेमिकल फेज क्यों? यहाँ पे फोटो यानी कि light, photo means light and chemical means ATP. दो चीजों का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, एक लाइट एनर्जी का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, सेकंड एटीपी बन रही है, इसीलिए इस फेज को नाम दिया जाता है फोटोकेमिकल फेज। इसमें होता क्या है, conversion of light energy into the chemical energy. Light energy convert होती है केमिकल एनर्जी के अंदर। किस किस स्टेप में कन्वर्ट होती है? सबसे पहले एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट, लाइट को एब्जॉर्ब किया जाता है। क्लोरोप्लास्ट के अंदर बहुत सारे पिगमेंट पाए जाते हैं, ये पिगमेंट डिफरेंट है वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं। जैसे अगर हम बात करें जो लाइट एब्जॉर्ब करते हैं इसको नाम दिया जाता है P A R, PAR, photosynthesis active radiation. जो पार होता है ये होता है 4000 to seven thousand angstrom की लाइट, यानी कि जो हमारा विबग्योर है, इस विबग्योर के अंदर ही क्या होता है, प्लांट लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, उसी वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और photosynthesis करने का काम करते हैं। तो फर्स्ट स्टेप में एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट होता है, सेकंड स्टेप में photolysis of water and release of O2। आपको पता है प्लांट जो ऑक्सीजन छोड़ते हैं वो ऑक्सीजन जो आता है वो वाटर के अंदर से आता है, वाटर को तोड़ा जाता है और वाटर जैसे टूटता है, वाटर टूटता है H two O in the form of two H plus plus half O two plus two electron. ये जो हाफ ओ टू बना है, ये हाफ ओ टू कहां से आया? वाटर के अंदर से आया। और जो हम ऑक्सीजन लेते हैं, ऑक्सीजन प्लांट छोड़ते हैं, वो ये वाटर जो आता है वो आता है इसी, वो जो ऑक्सीजन आता है वो आता है इसी वाटर के अंदर से। तो सेकंड स्टेप में फोटोलाइसिस ऑफ वाटर होता है एंड यहां से दो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। थर्ड स्टेप में फोटोफॉस्फोराइलेशन होता है। फोटोफॉस्फोराइलेशन में एडीपी में इनऑर्गेनिक फास्फेट जुड़ता है और एटीपी का फॉर्मेशन करता है। यही मेन स्टेप होता है। इसी के लिए हम क्या करते हैं, इस रिएक्शन को जो प्लांट होते हैं चलवाते हैं और एटीपी को बनाते हैं। एटीपी यानी कि एनर्जी करेंसी को बनाने का काम करते हैं। फोर्थ स्टेप में फोटो रिडक्शन होता है। फोटो रिडक्शन में एनएडीपीएच कन्वर्ट होता है एनएडीपीएच2 के अंदर। ये पूरा का पूरा प्रोसेस कहलाता है हिल रिएक्शन या फिर फोटोकेमिकल रिएक्शन या फिर light reaction. ये कैसे होता है इसी को हमें इस वीडियो में समझना है एक एक करके। इसे एक ही रिएक्शन से आपके एग्जाम में मिनिमम एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है, मिस नहीं करना आपको। सबसे पहले अगर हम बात करें कि नॉन साइक्लिक रिएक्शन या फिर नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन चलता कहां पे है। ये जो light reaction होता है ये दो स्टेप में कन्वर्ट हो कंप्लीट होता है। एक होता है नॉन साइक्लिक रिएक्शन, एक होता है साइक्लिक रिएक्शन। अब non cyclic reaction and cyclic reaction क्यों होता है इसकी अगर हम बात करें तो आपको पता है जितने भी ग्रीन प्लांट होते हैं, ग्रीन प्लांट के अंदर पाया जाता है फोटो सिस्टम। फोटो सिस्टम, ये जो फोटो सिस्टम होता है ये डिफरेंट है पिगमेंट का ग्रुप होता है, group of different type of pigment. ये डिफरेंट टाइप ऑफ पिगमेंट आपस में आपस में जुड़ के एक सिस्टम का फॉर्मेशन करते हैं। इसमें ये जो पिगमेंट होते हैं ये डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं और इसी ग्रुप को नाम दिया जाता है फोटो सिस्टम। फोटो सिस्टम।
फोटो सिस्टम। इस फोटो सिस्टम के अंदर यहाँ पे एक सेंट्रल पिगमेंट होता है जिसको नाम दिया जाता है रिएक्शन सेंटर। रिएक्शन सेंटर। आपको पता है जो फोटो सिस्टम एक्टिव रेडिएशन है वो क्या है? पार है। Photo system active radiation पार। अब इस पार में कितनी लाइट है? 4000 से 7000 एंगस्ट्रॉम के बीच में बहुत सारी लाइट है। और एक पिगमेंट केवल एक वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब कर सकता है। एक पिगमेंट केवल एक वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब कर सकता है। इसीलिए अगर केवल एक वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करेगा तो जो photosynthesis होगा वो इफिशियंट नहीं होगा। इसीलिए जो प्लांट होते हैं उनके अंदर पाया जाता है फोटो सिस्टम। इस फोटो सिस्टम में क्या होता है, 200 से 250 पिगमेंट आपस में जुड़ जाते हैं और फोटो सिस्टम का फॉर्मेशन करते हैं। अब ये फोटो सिस्टम क्या करेगा, बहुत सारे पिगमेंट, बहुत सारे पिगमेंट का ग्रुप है तो बहुत सारे वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम करेगा। इसमें एक जो मेन पिगमेंट होता है उसी को नाम दिया जाता है रिएक्शन सेंटर। जो रिएक्शन सेंटर होता है वो मैक्सिमम लाइट को एब्जॉर्ब करेगा और मैक्सिमम photosynthesis करेगा। लेकिन उसके साथ है बाकी के जो पिगमेंट हैं वो क्या करेंगे, जो बाकी के वेवलेंथ की लाइट है उसको भी एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं। जैसे अगर हम बात करें जो मैक्सिमम रेड photosynthesis होता है वो होता है रेड एंड ग्रीन लाइट के अंदर। विबग्योर में आपको पता है वायलेट ग्रीन रेड, तो बहुत सारे लाइट है, सेवन लाइट है, लेकिन जो मैक्सिमम होता है वो होता है रेड के अंदर। रेड के अंदर मैक्सिमम हुआ तो क्या केवल रेड एब्जॉर्ब करेगा? अगर केवल प्लांट रेड एब्जॉर्ब करने लगे तो क्या होगा कि जो photosynthesis होगा उसकी एफिशिएंसी कम हो जाएगी, जो फूड का फॉर्मेशन होगा वो कम हो जाएगा। इसीलिए जो प्लांट होते हैं वो बहुत सारे पिगमेंट का एक ग्रुप बनाते हैं। इसी पिगमेंट के ग्रुप को नाम दिया जाता है फोटो सिस्टम। ये फोटो सिस्टम दो तरह के होते हैं, एक होता है पी एस वन, एक होता है P S two. P S one and P S two. जो P S one and P S two होता है इसमें डिफरेंट केवल इतना होता है कि ये डिफरेंट किस वेवलेंथ की लाइट को ऑब्जर्व कर रहे हैं। जैसे अगर हम बात करें जो पी एस वन होता है ये 700 नैनोमीटर की लाइट को ऑब्जर्व करता है, वही पी एस टू 680 नैनोमीटर की लाइट को मैक्सिमम एब्जॉर्ब कर, एब्जॉर्ब करता है।
जो P S one and P S two नाम दिया गया है, ये on the basis of their discovery, सबसे पहले ये डिस्कवर हुआ था इसीलिए पी एस वन, बाद में ये डिस्कवर हुआ है पी एस टू। लेकिन अंतर केवल दोनों में इतना है कि दोनों में डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम कर रहे हैं। दोनों की औकात अलग-अलग है, दोनों फोटो सिस्टम की औकात अलग-अलग है कि किस वेवलेंथ की लाइट को ये एब्जॉर्ब कर सकते हैं। ये ही क्या कहलाते हैं फोटो सिस्टम। दो तरह के फोटो सिस्टम होते हैं, एक होता है पी एस वन, एक होता है पी एस टू। ये फोटो सिस्टम पाए कहां जाते हैं, हमें बात करनी है कि फोटो सिस्टम पाए कहां जाते हैं। आपको पता है जितने भी ग्रीन प्लांट होते हैं, ग्रीन प्लांट का जो लीव्स होता है, ग्रीन प्लांट का जो लीव्स होता है, इस लीव्स के अंदर एक सेल पाए जाते हैं। इस सेल को नाम दिया जाता है mesophyll cell. Mesophyll cell, this is meso, mesophyll cell. इस मेसोफिल सेल के अंदर पिगमेंट पाए जाते हैं, इस मेसोफिल सेल के अंदर पाए जाते हैं क्लोरोप्लास्ट। इस मेसोफिल सेल के अंदर पाए जाते हैं क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट। और क्लोरोप्लास्ट के अंदर बहुत सारे पिगमेंट पाए जाते हैं, जैसे क्लोरोफिल ए हो गया, क्लोरोफिल बी हो गया, जेंथोफिल हो गया, कैरोटिनॉइड हो गया। ये पिगमेंट जो होते हैं ये डिफरेंट वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं। अब ये क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट के अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो क्लोरोप्लास्ट कुछ इस तरीके से दिखता है। क्लोरोप्लास्ट एक डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल है। इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर इसका जो ल्यूमन होता है उसको नाम दिया जाता है स्ट्रोमा, और इसके अंदर इसे स्ट्रोमा के अंदर ये कुछ इस तरीके से होता है। मान ले रहे हैं ये पूरा का पूरा क्लोरोप्लास्ट है। इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर in the form of stack, जैसे अगर हम एक सिक्के के ऊपर सिक्का रख दें, ठीक उसी तरीके से यहाँ पे अरेंज होता है, जिसको नाम दिया जाता है granal thylakoid, singular grana. And अगर हम पूरे की बात करें granal, this is thylakoid, thylakoid.
इसी ग्रैनल थैलाक्वाइड के अंदर क्या होते हैं, हमारे जो फोटो सिस्टम होते हैं वो पाए जाते हैं। इसी ग्रैनल थैलाक्वाइड के अंदर फोटो सिस्टम पाए जाते हैं। अब इस अगर ग्रैनल थैलाक्वाइड को आप ध्यान से देखें तो इस ग्रैनल थैलाक्वाइड के अंदर दो पार्ट दिख रहा होगा। एक ऐसा पार्ट है जहां पे दो मेम्ब्रेन आपस में जुड़ी हुई है, इसको नाम दिया जाता है अप्रेस्ड, अप्रेस्ड पार्ट। एक ऐसा पार्ट दिख रहा होगा जो किसी से यहां पे जुड़ा नहीं हुआ है, ये फ्री है, इसको नाम दिया जाता है non appressed, non appressed, non appressed. इसी अप्रेस्ड और नॉन अप्रेस्ड के अंदर हमारे जो फोटो सिस्टम होते हैं वो पाए जाते हैं। इसी अप्रेस्ड और नॉन अप्रेस्ड के अंदर हमारे फोटो सिस्टम पाए जाते हैं। यहीं पे क्या होता है कि लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम किया जाता है। ये हमारा क्लोरोप्लास्ट है। क्लोरोप्लास्ट के अंदर यहाँ पे डिफरेंट टाइप के ये जो आपको स्टॉक के फॉर्म में दिख रहे हैं, इसी को नाम दिया जाता है ग्रैनल थैलाक्वाइड। और इस ग्रैनल थैलाक्वाइड के अंदर दो अगर हम इसको जूम करके दिखाएं तो कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये आपको थैलाक्वाइड मेम्ब्रेन है, उसके बीच का जो स्पेस होता है उसको नाम दिया जाता है थैलाक्वाइड ल्यूमन। एंड यहाँ पे वाला जो पार्ट है इस पार्ट को नाम दिया जाता है अप्रेस्ड थैलाक्वाइड। एंड जो यहाँ पे किसी से दबा हुआ नहीं है उसको नाम दिया जाता है नॉन अप्रेस्ड थैलाक्वाइड। अप्रेस्ड थैलाक्वाइड के अंदर पाया जाता है पी एस टू, वहीं नॉन अप्रेस्ड के अंदर पाया जाता है P S one, P S one. ये सारी चीजें आपको पता है, ये आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। अब आपके एग्जाम में यहां से जो पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा light reaction के बारे में, light reaction के बारे में कि कैसे light reaction की मदद से जो फोटो लाइट होती है वो कन्वर्ट होती है केमिकल एनर्जी के अंदर। जो लाइट होती है वो कन्वर्ट होती है केमिकल एनर्जी के अंदर। तो केमिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट होने के लिए, केमिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट होने के लिए सबसे पहले क्या होता है, रिडॉक्स रिएक्शन होता है। रिडॉक्स पोटेंशियल की अगर हम बात करें, ability of molecule to hold और गेन द इलेक्ट्रॉन। किसी भी मॉलिक्यूल की जो एबिलिटी है वो किसी इलेक्ट्रॉन को कितनी तेजी से होल्ड कर सकता है या फिर गेन कितनी तेजी से कर सकता है, वो उसका क्या कहलाता है, रिडॉक्स पोटेंशियल।
अगर उसके पकड़ने की क्षमता कम होगी तो क्या करेगा, उतनी तेजी से इलेक्ट्रॉन दे देगा, तो उसका रिडॉक्स पोटेंशियल क्या होगा, लो होगा। वहीं अगर उसका होल्ड करने की क्षमता अधिक हुई तो क्या करेगा, उसका रिडॉक्स पोटेंशियल हाई होगा। यहां पे मान ले रहे हैं ए प्रोटॉन प्लस इलेक्ट्रॉन है। अब यहां पे लाइट आई एच न्यू, इलेक्ट्रॉन जो है यहां से निकलेगा, एक्साइटेड हुआ इलेक्ट्रॉन, एक्साइटेड होके यहां पे पहुंच गया। अब ये जो इलेक्ट्रॉन है और एक्साइटेड हुआ, यहां पे बना पी प्लस, इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड होके यहां पे पहुंच गया। इसको हमने लाइट एनर्जी दी। अब इसने किया है, जो इलेक्ट्रॉन है इसको किसी electron acceptor, acceptor molecule, electron acceptor molecule ने इस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लिया। हमने यहां पे लाइट एनर्जी दी, इसका जो इलेक्ट्रॉन हुआ है वो एक्साइटेड हुआ, एक्साइटेड होके आउटर सेल में आया। आउटर सेल में आने के बाद इसे जो इलेक्ट्रॉन है इसको किसी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर मॉलिक्यूल ने एक्सेप्ट कर लिया। तो यहाँ पे जब ये एक्साइटेड होगा इसका रिडॉक्स पोटेंशियल क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा, रिडॉक्स पोटेंशियल हाई हो जाएगा। लेकिन ये जैसे ही अपने इलेक्ट्रॉन को किसी एक्सेप्टर मॉलिक्यूल को दे देगा इसकी एनर्जी कम हो जाएगी, तो इसका redox potential, redox potential low हो जाएगा, रिडॉक्स पोटेंशियल लो हो जाएगा। इसी बेसिस पे क्या होता है, हमारा फोटो सिस्टम काम करता है। हमारा जो फोटो सिस्टम होता है इसी रिडॉक्स पोटेंशियल स्केल पे काम करता है। जैसे किसी भी मॉलिक्यूल को मान ले रहे हैं ये कोई मॉलिक्यूल है, ये कोई मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल में ये है इलेक्ट्रॉन, दिस इज इलेक्ट्रॉन। अब इस इलेक्ट्रॉन को, इस मॉलिक्यूल को हमने एच न्यू एनर्जी दी, एच न्यू एनर्जी दी। जैसे ही हम एच न्यू एनर्जी देंगे इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड होगा और एक्साइटेड होने के बाद ये एक्साइटेड होगा, एक्साइटेड होने के बाद ये हायर एनर्जी लेवल पे जाएगा। This is excited state. हमने मॉलिक्यूल को एनर्जी दी, एच न्यू दी, वो एक्साइटेड हुआ और हायर एनर्जी लेवल पे गया। अब हायर एनर्जी लेवल से ए हायर एनर्जी लेवल पे तो रह नहीं सकता है, तो अगर इसको लोअर एनर्जी पे आना, अपने स्टेबिलिटी वाली स्टेट पे आना है, तो दो काम करना होगा। एक कैसे कैसे आ सकता है, या तो क्या करे, ये जो एनर्जी इसको मिली है in the form of heat क्या करे, ये निकाल दे। अब ये जो एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन है ये तीन मेथड से अपनी एनर्जी को क्या कर सकता है, ओवरकम कर सकता है। जैसे सबसे पहले अगर मेथड की बात करें तो इन द फॉर्म ऑफ ये क्या करे, हीट को in the form of heat निकाल दे और यहाँ पे जो एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन है वो अपने लोअर एनर्जी लेवल में चला आएगा। सेकंड में क्या कर सकता है, ये अपना जो इलेक्ट्रॉन है ये इलेक्ट्रॉन ही क्या करे, किसी दूसरे इलेक्ट्रॉन को दे, दूसरे मॉलिक्यूल को दे दे। जैसे यहाँ पे ये इसका एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन है, ये एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन क्या करे, अपना एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन ये किसी और मॉलिक्यूल को दे दे, तो यहाँ पे इस पे पॉजिटिव आ जाएगा और ये इलेक्ट्रॉन इसके पास चला जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, एक्साइटेड हो जाएगा। सेकंड मेथड ये हो गया। थर्ड मेथड में क्या कर सकता है ये, थर्ड मेथड के अंदर ये क्या करे, अपना पूरा इलेक्ट्रॉन ना देके क्या करे, केवल जो एक्साइटेड एनर्जी है वो एनर्जी को ही ट्रांसफर कर दे, एनर्जी, एनर्जी ट्रांसफर कर दे। जैसे ए मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल को क्या किया इसने, अपना इलेक्ट्रॉन ना देके केवल एनर्जी दे दिया, तो इसके जो मॉलिक्यूल है उसके इलेक्ट्रॉन भी क्या हो जाएँगे, एक्साइटेड हो जाएँगे और इसका जो इलेक्ट्रॉन है वो अपने लोअर एनर्जी लेवल में चला आएगा। तो इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो तीन तरह से, जो मॉलिक्यूल होते हैं तीन तरीके से अपना एनर्जी को कंपनसेट करने का काम करते हैं। फर्स्ट में क्या करते हैं वो, या तो हीट को in the form of heat निकाल देंगे, सेकंड में अपने एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन को किसी और एक्सेप्टर मॉलिक्यूल को दे देंगे, थर्ड में अपनी एनर्जी ट्रांसफर कर देंगे किसी और मॉलिक्यूल के पास। इन्हीं तीनों मेथड से क्या करते हैं वो अपनी एनर्जी को कंपनसेट करने का काम करते हैं और इसी मेथड पे इसी को नाम दिया जाता है इलेक्ट्रॉन रिडॉक्स पोटेंशियल। इसी मेथड पे क्या होता है, हमारा जो फोटो सिस्टम होता है वो वर्क करता है। सबसे पहले आता है non cyclic reaction. Non cyclic reaction की अगर हम बात करें तो इसमें दो फोटो सिस्टम इन्वॉल्व होते हैं, P S two and P S one. P S two जो होता है वो पहले आता है एंड पी एस वन बाद में आता है। कैसे होता है सबसे पहले समझे।
ये जो पी एस टू होता है इसको दिया जाता है इलेक्ट्रॉन, इसको दिया जाता है एनर्जी। अब जैसे एनर्जी देते हैं यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल टूटता है, वाटर मॉलिक्यूल टूटता है in the by the help of M N, M N and chlorine. ये याद रखिएगा, जो वाटर मॉलिक्यूल टूटता है दो एलिमेंट की वजह से टूटता है। यहाँ पे दो एलिमेंट वर्क हेल्प करते हैं, मैग्नीज और क्लोरीन। यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल जैसे ही टूटेगा ऑक्सीजन रिलीज हो जाएगा और चार इलेक्ट्रॉन रिलीज होंगे प्लस चार एच प्लस। अब ये जो चार एच प्लस है वो चले जाते हैं स्ट्रोमा के अंदर, ए स्ट्रोमा के अंदर चले गए और यहाँ से जो चार इलेक्ट्रॉन होते हैं वो एक्साइटेड हो जाते हैं। चारों इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड हो गए। अब एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, सबसे पहले अपना जो इलेक्ट्रॉन है एक एलिमेंट को एक देंगे, इसका नाम होता है प्लास्टोक्विनोन। प्लास्टोक्विनोन अपना इलेक्ट्रॉन देगा साइटोक्रोम बी सिक्स को, साइटोक्रोम बी सिक्स को। साइटोक्रोम बी सिक्स जो होता है वो एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट से मिलकर बनाता है एटीपी, एंड ये साइटोक्रोम बी सिक्स देता है साइटोक्रोम एफ को, एंड साइटोक्रोम एफ देता है प्लास्टोसाइनिन को। ये कंटिन्यूअस अपने इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, लोअर एनर्जी लेवल को लोअर यहाँ पे देते जाते हैं। फिर ये जो प्लास्टोक्विनोन है ये दे देता है पी एस वन को, यहाँ पे पी एस वन को। जैसे पी एस वन को देता है, यहाँ पे पी एस वन पे भी लाइट पड़ती है, लाइट एनर्जी आती है, पी एस वन भी इस इलेक्ट्रॉन को क्या कर देता है, एक्साइटेड कर देता है। पी एस वन इस इलेक्ट्रॉन को एक्साइटेड करता है, यहाँ पे ए एक्साइटेड होने के बाद पहुंच जाता है एफ आर एस पे, फेरॉक्सिन रिड्यूसिंग सब्सटेंस के पास ये इलेक्ट्रॉन अपना देता है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की एनर्जी कम होती जाती है, फेरोडॉक्सिन रिड्यूसिंग एनएडीपीएच रिडक्टेज। अब ये क्या होता है, जैसे इलेक्ट्रॉन आता है एनएडीपीएच टू कन्वर्ट हो जाता है एनएडीपी प्लस, दो इलेक्ट्रॉन इसको मिलते हैं और एक कन्वर्ट हो जाता है एनएडीपीएच टू के पास, एनएडीपीएच टू के पास। ये पूरा का पूरा क्या हुआ, ये कहलाता है non cyclic reaction, non cyclic reaction. अब इस नॉन साइक्लिक रिएक्शन में हुआ क्या, इसको समझें। यहां पे ये है P S two, P S two, P S two को एनर्जी मिली, इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड हुआ।
पी एस टू को एनर्जी मिली, इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड हुआ पी सिक्स एट्टी, यहाँ पे क्या है ये पी सिक्स एट्टी किस है, पी सिक्स एट्टी नैनोमीटर की जो लाइट है वो मिली। अब ये इलेक्ट्रॉन को क्या करना है, इस एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन को लोअर अपने एक्साइटेड इलेक्ट्रॉन है इसको क्या करना है, इसकी एनर्जी कम करनी है। अब एनर्जी कम करने के लिए क्या होते हैं, यहाँ पे डिफरेंट एलिमेंट लगे होते हैं, different molecules, electron acceptor molecules लगे होते हैं, जैसे pheophytin, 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 plastoquinone, pheophytin, plastoquinone, F R S, different molecule line से लगे होते हैं। अब ये डिफरेंट इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल पे माल लगे होते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉन आता है इसको एक्सेप्ट करते हुए चले जाते हैं और इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी होती है वो कम होती चली जाती है। ए यहाँ पे आ गए साइटोक्रोम, साइटोक्रोम एफ के पास, साइटोक्रोम एफ। अब ये जो साइटोक्रोम एफ है ये इलेक्ट्रॉन दे देता है पी एस वन को, पी एस वन को। जैसे पी एस वन को इलेक्ट्रॉन मिलता है, पी एस वन पे एनर्जी पड़ती है, लाइट एनर्जी पड़ती है और ये इलेक्ट्रॉन फिर से एक्साइटेड हो जाता है, इलेक्ट्रॉन फिर से एक्साइटेड हो गया। जैसे इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड होता है यहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन फिर से इसको क्या करना है, लोअर एनर्जी लेवल पे लानी है। तो लोअर एनर्जी लेवल पे लाने के लिए ए एक दूसरे सब्सटेंस को इलेक्ट्रॉन देता है, एफ आर एस को, एफ आर एस देता है एफ डी को, F R S, F R S देता है इलेक्ट्रॉन एफ डी को। अब F D A N A D P plus two H plus, यहाँ पे दो एच प्लस है। अब जैसे ही दो एच प्लस को इलेक्ट्रॉन मिलता है प्लस टू इलेक्ट्रॉन, जैसे ही दो इलेक्ट्रॉन मिलता है ये कन्वर्ट हो जाता है N A D P H two के अंदर, N A D P H two के अंदर। और आप देखिए हमें क्या बनवाना था, इसी N A D P H two को बनवाना था, हमें इसी N A D P H two को बनवाना था। अब इसी N A D P H two को बनते ही जो चार एच प्लस है वो एक्यूमुलेट हो जाते हैं इस स्ट्रोमा के अंदर।
स्ट्रोमा। स्ट्रोमा के अंदर फोर एच प्लस एक्यूमुलेट हो गए। अब H plus क्या करेंगे, मूव करेंगे। यहां पे कौन कौन से पिगमेंट इन्वॉल्व हुए, सबसे पहला आता है प्लास्टोसाइनिन। प्लास्टोसाइनिन क्या होता है, कॉपर कंटेनिंग प्रोटीन होता है, मोबाइल इलेक्ट्रॉन कैरियर होता है। मोबाइल इलेक्ट्रॉन कैरियर का मतलब हुआ है डिफरेंट स्टेप पे क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को रिसीव करने का काम करता है, इलेक्ट्रॉन को ले जाने का काम करता है। वहीं नेक्स्ट आता है F D, ferredoxin, iron sulphur protein होता है। F R S, F R S ferredoxin reducing substance, ये भी आयरन सल्फर का बना होता है। ये तीनों चीजें इंपॉर्टेंट है। पूछा जाएगा एग्जाम में क्वेश्चन कि नॉन साइक्लिक रिएक्शन में फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन है, तो फियोफाइटिन है। फर्स्ट इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन है, फियोफाइटिन। फियोफाइटिन ने सबसे पहले इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट किया। मोबाइल इलेक्ट्रॉन कैरियर कौन है, प्लास्टोसाइनिन। तो चीजें याद रखिएगा। नेक्स्ट है अल्टीमेट इलेक्ट्रॉन डोनर। सबसे जो अल्टीमेट इलेक्ट्रॉन डोनर कौन है, H two, H two O नहीं, एच टू ओ टूटा two H plus plus half O two plus electron. तो अल्टीमेट जो इलेक्ट्रॉन दे रहा है वो कौन दे रहा है, एच टू ओ दे रहा है। और अल्टीमेटली इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कौन कर रहा है, एन ए डी पी प्लस। और बा-, बीच में जितने आ रहे थे वो केवल कुछ समय के लिए ले रहे थे और अपने आगे वाले को ट्रांसफर कर दे रहे थे। नेक्स्ट आता है कुछ important note. When all electron carrier are arranged in the redox potential scale according to redox potential value, low redox potential to high redox potential, zigzag pathway is obtained, so called Z scheme. यहाँ पे जब हम इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं, इलेक्ट्रॉन को अरेंज करते हैं, तो in the form of a Z के फॉर्म में क्या होता है, अरेंज होता है। यहाँ पी एस टू ए है, पी एस टू यहाँ है, पी एस वन, इसीलिए इसको नाम दिया जाता है Z scheme. In the term of energy this reaction so uphill and downhill reaction. Uphill and downhill reaction का मतलब यहाँ पे जैसे ही एनर्जी मिली, ये है अपहिल, अपहिल, लेकिन जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा है, अपनी एनर्जी को निकाल रहा है, ये क्या है, डाउनहिल।
डाउन हिल, ये फिर अप हिल, फिर डाउन हिल। तो यहाँ पे ये जो रिएक्शन है up hill and down hill reaction है। कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं इस रिएक्शन को? तो सबसे पहले अवेलेबिलिटी ऑफ ऑप्टिमम लाइट, जितना अच्छा ऑप्टिमम लाइट होगा उतना अच्छा क्या होगा, यहाँ पे light reaction चलेगा। Second, availability of electron acceptor NADPH2, जितने अमाउंट में कि NADPH2, NADPH plus present होगा उतना ज्यादा तेजी से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएगा और उसको एक्सेप्ट करके NADPH2 में कन्वर्ट होगा। थर्ड, अवेलेबिलिटी ऑफ CO2, जब CO2 ज्यादा रहेगा तो जितना ज्यादा NADPH2 बनेगा वो NADPH2 क्या होगा, यूज होता रहेगा to form the organic compound glucose, और जितना ज्यादा NADPH2 use होता रहेगा उतना ज्यादा ये बनेगा, उतना तेजी से light reaction होगा। तो ये तीनों फैक्टर क्या करते हैं, इस light reaction को अफेक्ट करने का काम करते हैं। नेक्स्ट है कीमोसिंथेटिक हाइपोथेसिस। कीमोसिंथेटिक हाइपोथेसिस की अगर हम बात करें तो कीमोसिंथेटिक हाइपोथेसिस दो तरीके से, दो तरीके का होता है। एक होता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर, एक होता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। क्लोरोप्लास्ट की अगर हम बात करें यहाँ पे फोटो फास्फोराइलेशन होता है, वहीं अगर माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन होता है। हमें बात करनी है क्लोरोप्लास्ट के अंदर। क्लोरोप्लास्ट के अंदर कैसे यहाँ पे एटीपी का फॉर्मेशन होता है उसको नाम जाता है कीमोसिंथेटिक हाइपोथेसिस। कीमोसिंथेटिक हाइपोथेसिस के लिए हमें तीन चीजें रिक्वायर है, एक मेम्ब्रेन, सेकंड है proton pump, third proton gradient and fourth ATPase. इन्हीं चार चीजों की मदद से हम एटीपी का फॉर्मेशन करते हैं। कैसे करते हैं? सबसे पहले थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन है, थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पे यहाँ पे थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पे लगा हुआ पीएच टू, पीएच टू के पास ही यहाँ पे इनर मेम्ब्रेन पे क्या लगा होता है, यहाँ पे वाटर जो मॉलिक्यूल होता है, वाटर मॉलिक्यूल टूटता है, एच टू ओ टूटता है हाफ ओ टू के अंदर और एच प्लस के अंदर। यहाँ पे एच प्लस एक्युमुलेट हुआ, पी एच टू से इलेक्ट्रॉन गया ये पी क्यू के पास, फोटोक्रोम के पास, एंड फोटोक्रोम से गया फोटो सिस्टम वन के पास, एंड फोटो सिस्टम वन से N A D P H two convert हो गया, N A D, N A D P H plus convert हो गया N A D P H two के अंदर। और यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, इस ल्यूमेन के अंदर एक्युमुलेट हो जाते हैं। चार इलेक्ट्रॉन में से चार H plus में से तीन H plus जैसे ही प्रोटॉन पंप से बाहर आते हैं, एक एडीपी कन्वर्ट हो जाता है एक एटीपी के अंदर, एक एडीपी कन्वर्ट हो जाता है एक एटीपी के अंदर। तो यहां से क्या हुए, 48 H प्लस एक्युमुलेट होते हैं, 48 एच प्लस एक्युमुलेट हुए, यानी कि यहाँ पे 16 एटीपी का फॉर्मेशन हुआ। 16 एटीपी का फॉर्मेशन होता है light reaction से। नेक्स्ट आता है साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में की अगर हम बात करें तो यहाँ पे केवल एक है सिस्टम इन्वॉल्व होता है, P S one. P S one, P S one पे light reaction पड़ता, लाइट पड़ती है तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड होता है, जाता है फेरिडॉक्सिन के पास, एफडी के पास, एफडी से जाता है यूक्यू के पास, वहां से जाता है cytochrome B and cytochrome F के पास, और जैसे ही साइटोक्रोम से बी से साइटोक्रोम एफ के पास जाता है एडीपी कन्वर्ट हो जाता है एटीपी के अंदर, और एटीपी से यहां से फिर से इलेक्ट्रॉन कहां चला आता है, इस फोटो सिस्टम वन के पास। ये प्रोसेस क्या कहलाता है, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। आपके एनसीईआरटी में क्वेश्चन दिया हुआ है, probably to meet the probably to meet the difference in the number of ATP and NADPH in the light reaction, the cyclic reaction take place. कैसे? आपको पता है एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल को बनाने के लिए, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल को बनाने के लिए 12 N A N A D P H two plus eighteen ATP की रिक्वायर होती है। 18 एटीपी की रिक्वायर होती है इन सी थ्री साइकिल। जब 12 N A D P H two D P H बनता है, N A D P H बनता है तो 16 एटीपी का फॉर्मेशन होता है। अब यहां से जो दो एटीपी कम पड़ रहे हैं वो दो एटीपी फुलफिल करने के लिए क्या होता है, cyclic, cyclic reaction take place, cyclic reaction take place. तो याद रखिएगा, I hope आपको समझ में आया हुआ साइक्लिक रिएक्शन क्या होता है, नॉन साइक्लिक रिएक्शन क्या होता है एंड light reaction क्या होता है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।